तो यार कैसे हो, होप तो सब बढ़िया होंगे। आज करने वाले अपना lecture नंबर 15 और CSS का lecture नंबर 9 होगा, सही यार। और इस lecture में क्या करने वाले हैं वो तुमको ऑलरेडी पता है, बट मैं फिर भी बताऊंगा। इस lecture में हम करने वाले हैं यार animation, ठीक है। Animation करने वाले हैं, क्या होता है, ठीक है, कैसे करते हैं और क्या मतलब क्यों जरूरत है उसकी, वो सारी चीजें जानेंगे अच्छे से। बट मैं तुमको पहले बता रहा हूँ यार, तुम्हें lecture नंबर 14 आना चाहिए। अगर तुम्हें नहीं आता है तो कृपया करके उसको आना चाहिए, ठीक है, वो आना ज़रूर है, ठीक है। उससे ही तुम्हारी प्रॉपर्टीज, तुम्हें animation रिलेट करके मैं पढ़ाऊंगा अभी एकदम अच्छे से, तो वो आना चाहिए। अगर तुम्हें आता है, अगर तुम्हारा मेन मोटिव ही animation सीखना है, ठीक है, तुम्हें वो सारी चीज़ें आती हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, मोस्ट welcome दोस्त। बट अगर तुम्हें वो सारी चीज़ें नहीं आती है तो कृपया करके यार एक बार उनको देख के आओ, चीज़ें अच्छे से और समझ में आ जाएंगी। और प्रोजेक्ट चल रहे हैं ऑलरेडी चैनल पे, अगर आपने नहीं देखे हैं अभी तक तो यार जाके देख सकते हो उनको, ठीक है। वरना अगर तुम आज ही lecture देख रहे हो, मीन्स ट्यूसडे को lecture देख रहे हो, तो थर्सडे और प्रोजेक्ट आ रहे होंगे, और कौन कौन से प्रोजेक्ट आ रहे होंगे मैंने ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस कर रखा है, सही है। तो animation करते हैं स्टार्ट। बट मैं animation कैसे पढ़ाऊंगा, ठीक है, मतलब animation या कुछ भी कैसे पढ़ाता हूँ, पहले ना एक बेस बिल्ड होगा, ठीक है, एक बेस बिल्ड करेंगे, धीरे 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 चीज़ें रिलेट करके पढ़ेंगे अच्छे से, तो वो चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में भी आएंगी और रिलेटेबल भी लगेंगी। अच्छा इसकी नीड मुझे क्यों पड़ी, क्यों पड़ी, क्यों पड़ी, सही है। ये हमारी पूरी अप्रोच होगी। करते हैं स्टार्ट। पहले मैं क्या करता हूँ, कोड ओपन कर लेता हूँ, वहीं पे हम सारी चीज़ें लिखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पहले एकदम पूरा बेसिक से करते हैं। चलो तो यार lecture नंबर ये कौन सा है, 14 है। और हाँ यार 14 में तुम मुझे एक चीज़ और बतानी थी, ज़्यादा टाइम नहीं है, ठीक है, मतलब ज़्यादा टाइम इसमें लगेगा नहीं समझाने में, मैं बताता हूँ यार। मैं ये बताना भूल गया था, ट्रांसलेट थ्री डी, ठीक है, ट्रांसलेट थ्री डी बेसिकली कुछ नहीं है। अगर तुमने देख रखा होगा 14 lecture तो तुम्हें समझ में आ जाएगी, वरना नहीं देख रखा होगा तो तुमको नहीं आएगी चीज़ समझ में। तो ट्रांसलेट थ्री डी का मतलब दोस्त मेरे सिर्फ इतना सा है कि यहाँ पे ना तीन एक्सेस है, ठीक है, थ्री एक्स एक्सेस, वाई एक्सेस और यहाँ पे एक जेड एक्सेस जो कि थर्ड एक्सेस है। तो उनमें कितना कितना ट्रांसलेट हो वो तुमने यहाँ पे वैल्यू दे दी, that's it, इतना ही है तुम्हारा ट्रांसलेट थ्री डी। बट तुम्हारा यहाँ पे क्या है बताओ दोस्त, क्या है तुम्हारा यहाँ पे है जेड एक्सिस, तो तुम्हें जेड एक्सिस में अगर कुछ चीज करानी है तो तुम्हें पर्सपेक्टिव ऑन करना पड़ेगा। अभी पर्सपेक्टिव क्या होता है तुमने, अगर तुम्हें पता है तो तुमने इसका मतलब देख रखा है 14 lecture, वरना तुम्हें देखने की जरूरत है दोस्त, ठीक है। चलो जी, ये चीज़ बतानी थी वो मैंने बता दी है, ठीक है। मैं एडिट कर रहा था यार वीडियो पहले, फिर मैंने अपलोड करी तो मैंने देखा यार कि यार ये चीज़ नहीं पढ़ाई मैंने, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ में पढ़ाना भूल गया। फिर मैं सोचा चलो नेक्स्ट lecture में बता देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोड में तुम्हें ये चीज़ अपडेटेड मिल जाएगी, कोई दिक्कत वाली ऐसी बात नहीं होगी, सही है। lecture नंबर 15 करके एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं दोस्त, lecture 15, यार हम lecture 15 तक आ गए हैं, अभी 100 तक भी जाना है दोस्त, ठीक है। तो अगर तुम स्टार्टिंग से देख रहे हो तो मैं बता रहा हूँ कि वर्थ होगा एकदम तुम्हारे लिए, मैं बता रहा हूँ सच्ची में वर्थ मस्त करके होगा, है ना। Style dot C S S, चलो जी style dot C S S आ गया, index dot H T M L, ये चीज़ आ गया है हमारा, जो हमारा एकदम स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे लिख देते हैं lecture नंबर 15, डन। इसके अंदर एक कंटेनर करके क्रिएट कर लेते हैं, कंटेनर हो गया, और एच वन में देते हैं आओ दोस्त animation सिखाता हूँ, सिखाता हूँ, आओ दोस्त animation सिखाता हूँ, ठीक है। ये चीज़ हो गया। और अपनी CSS कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, CSS जो कि लिंक टैग से के थ्रू कनेक्ट करेंगे, ठीक है। बहुत बेसिक सी चीज़ करी है अभी तक हमने, कुछ ऐसा पहाड़ नहीं तोड़े हैं, बहुत एक बहुत ही ज़्यादा बेसिक सी चीज़ जो कि हमने ये lecture नंबर 7 में ही करना सीख लिया था, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। और lecture नंबर 15 में खड़े हैं और इससे पहले भी हमने 3 प्रोजेक्ट बना लिए, तो बहुत बेसिक चीज़ हो गई हमारे लिए, कुछ नहीं है। स्टार्ट करते हैं, गो लाइव करते हैं। गो लाइव करके आओ दोस्त animation सिखाता हूँ करके एक चीज़ आ गई है तुम्हारे सामने, ठीक है। मैंने क्या किया, पहले मैं बेस बिल्ड करूंगा, ठीक है, फिर चीज़ें समझाऊंगा। तो बेस बिल्ड करते हैं, बट ये तीन चीज़ें जो लिख रहा हूँ यार मैं, बहुत बेसिक सी चीज़ है, ठीक है। ये मैं नहीं समझा रहा हूँ तुमको क्योंकि ये मैं हर lecture में बताता हूँ, है ना, ये मैं हर lecture में बताता हूँ, तो इस lecture में चलो बता ही देता हूँ। तुम मेरे दोस्त हो यार, ठीक है, तुम मेरे दोस्त, मैं बताता हूँ यार। हमारे पास देखो नॉर्मल सी चीज़ है, सुनो, हमारे पास ना दोस्त क्या है कि ब्लॉक एलिमेंट है, ठीक है, ब्लॉक एलिमेंट है, एक्सेप्ट डिव, सबके पास क्या होता है, तुम्हारे पास एक डिफॉल्ट मार्जिन होती है, ठीक है, डिफॉल्ट मार्जिन होती है और पैडिंग होती है कुछ कुछ के पास, ऐसे पैडिंग का इतना देखा नहीं, मार्जिन होती है। तो हमें क्या चाहिए, हमें ना डिफॉल्ट मार्जिन और पैडिंग में से कुछ नहीं चाहिए, ठीक है, हमें डिफॉल्ट मार्जिन और पैडिंग में से कुछ नहीं चाहिए। जहां पे जरूरत होगी वहां हम खुद अप्लाई कर देंगे, जहां पे जरूरत होगी वहां हम एक्सप्लिसिटली खुद अप्लाई कर लेंगे, हमें खुद से मत दो, इम्प्लिसिटली मत दो, ठीक है, खुद से मत दो मार्जिन, हम खुद से अप्लाई कर लेंगे। देखो अब देखो, ये देखो कोने में चिपक गया है, ठीक है, बट इनिशियली क्या था, इस पर कुछ मार्जिन अप्लाई थी, देखो दिख रहा है, फर्क दिख रहा है, हाँ ये फर्क ही दिखाना था दोस्त मुझे आपको, है ना, ये फर्क ही दिखाना था, मैंने दिखा दिया है। चलो जी, इतनी चीज़ तुमको समझ में आ गई होगी दोस्त, है ना, आई कि नहीं आई बताओ, ये बहुत बेसिक सी चीज़ है बट तुमको समझ में आ गई होगी, ठीक है, है ना। और ये बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स क्या होता है, मैंने कहा दोस्त थोड़ा सा एफर्ट खुद भी मारो, लिखो गूगल पे आके what is box sizing border box, और जो शुरू की 5 लाइन आएंगी उनको पढ़ के समझ में आ जाएगा अच्छा क्या होता है। शुरू की 5 लाइन पढ़ लेना और एक आधी इमेज देख लेना, अगर इमेज देखने का ऑप्शन हो मिले तो समझ में आ जाएगा बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स क्या है, क्योंकि मैं हर lecture में बताता हूँ क्या है क्या है क्या है। अगर तुम्हें इसकी भी नॉलेज नहीं है मार्जिन पैडिंग बॉक्स साइजिंग क्या होता है, तो दोस्त कृपया करके यहाँ तक तुम पहले बताओ आए कैसे हो, नहीं आना था, ठीक है। स्टार्टिंग से आओ देखते हुए ना बॉक्स मॉडल देखो अच्छे से क्या होता है, धीरे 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 करके बेस क्रिएट करो पहले अपना भी, और फिर देखो अगर तुम्हें आता है तो बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। डायरेक्ट मैं एच वन को सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है, डायरेक्ट मैं एच वन को सेलेक्ट कर लिया है मैंने, अब क्या करूँगा दोस्त, इसकी कुछ ना, इसका विड्थ और हाइट देते हैं ना, कुछ विड्थ और हाइट दे देते हैं। फॉर एग्जांपल विड्थ दी मैंने 500 पिक्सल और हाइट दे देते हैं कुछ भी, कुछ भी दे दो 200 पिक्सल, है ना। और इसका एक बी जी सी दे देते हैं, बेसिकली बैकग्राउंड कलर कुछ ऐसा लाइट सा, लाइट शान कौन सा चाहिए होता, लाइट ग्रीन ये दे देते हैं ना। क्या कुछ ऐसा सा आ गया, ठीक है, समझ में आ गया, ऐसा सा आ गया, ठीक है। मैंने क्या किया, मैं इस पर अगर होवर इफेक्ट करूंगा, ठीक है, धीरे मैंने क्या किया ना, बेस बिल्ड करूंगा, फिर जाके चीजें तुम्हें समझ में आने लगेंगी, खुद ही आने लगेंगी, अच्छा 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 ठीक है। विड्थ, ठीक है, विड्थ दी मैंने इस पर, फॉर एग्जाम्पल जब मैं इस पर होवर करूँ तो इसकी विड्थ कर दो हज़ार पिक्सल और हाइट को भी इंक्रीज कर दो मेरे दोस्त, और हाइट को कर दो, पहले कितना था 200 था ना, 400 पिक्सल। देखो कैसा हुआ, होवर करा ओके, होवर करा ओके। तो यहाँ से मेरी यार ये दिक्कत आई, ठीक है, यहाँ से मेरी ये दिक्कत आई, ये स्मूथली नहीं जा रहा, ठीक है, स्मूथली नहीं जा रहा, ये क्या हो रहा है, एक झटके के साथ जा रहा है, ठीक है, झटके के साथ जा रहा है, स्मूथली नहीं हो रहा, ठीक है। मेन दिक्कत मेरी यहाँ से यही अराइज हुई है कि मुझे ना ये स्मूथली चाहिए बट स्मूथली मिल नहीं रहा, झटके से मिल रहा। अच्छा, फिर हमारे पास आया कि स्मूथली कैसे लाएं, मैंने कहा कि मैंने ना फोर्थ लेक्चर में बताया है कि कैसे ये चीज़ें करें, तो उसके लिए तुम्हारे पास होता है ट्रांजिशन दोस्त, ट्रांजिशन, ठीक है। अच्छा ये क्या लिख दिया मैंने, मैं बताऊंगा नहीं क्या लिख दिया क्योंकि मैं तुम्हें ये दिखाऊंगा। अच्छा ये थोड़ा स्मूथ हुआ, ठीक है, स्मूथ हो गया, हाँ देखो स्मूथ है, स्मूथ है दोस्त, स्मूथ है, ठीक है। हाँ आ गई चीज समझ में आ गई कि एक्चुअली हम कर क्या रहे हैं, एक्चुअली हम कर क्या रहे हैं, मुझे आ गई ये चीज समझ में। पहले था कि झटके से जा रहा था, फिर मैंने क्या ट्रांजिशन अप्लाई किया, ठीक है, और ये चीज स्मूथ हो गई। अभी ट्रांजिशन क्या होता है दोस्त, फोर्टीन लेक्चर देखना पड़ेगा, ठीक है, अच्छे से सारी प्रॉपर्टी समझाइए, what is transition, जिसकी अंदर कितने तीन चार चार तीन चार प्रॉपर्टी जो भी होती है वो अच्छे से समझाइए, तो वो तुमको प्लीज से आनी चाहिए, ठीक है। एक बार जाके देख लो फोर्टीन लेक्चर, दिक्कत नहीं होगी, कहीं दिक्कत नहीं होगी, एक बार मेरे कहने से देख लो, अगर नहीं आती है, अगर आती है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आगे का, तो ट्रांजिशन अप्लाई करके ये कर दिया, ठीक है। अब मेरे पास क्या एक मेरी डिमांड आई, ठीक है, एक मेरी डिमांड आई कि यार मुझे होवर करने पे करना पड़ रहा है, अगर ये खुद हो जाए, अगर ये खुद हो जाए, होवर ना करूं मैं, होवर ना करूं दोस्त, ये खुद हो जाए तो कैसा सा रहेगा, अच्छा सा नहीं रहेगा, ये ना खुद हो जाए। मैं होवर करने पे कर रहा हूं लेकिन नहीं चाहिए मुझे होवर करने पे, मुझे ना खुद ही चाहिए, ये मुझे खुद ही चाहिए, खुद ही हो जाए, ये खुद ही हो जाए, ऐसे मुझे होवर ना करना पड़े। तब आता है तुम्हारा, ठीक है, तब आता है तुम्हारा क्या आता है दोस्त, animation, ठीक है, तब आता है तुम्हारा animation दोस्त, ठीक है। animation वहीं से उसका क्या हुआ है, क्या हुआ है, इन्वेंशन हुई है, ठीक है, इन्वेंशन हुई है, मुझे हिंदी वर्ड मिला नहीं, ठीक है, कमेंट में लिख देना तुम हिंदी वर्ड क्या होता है इन्वेंशन का, ठीक है।
मुझे आ रहा है, ठीक है, आ रहा है, लेकिन बाहर नहीं निकल पा रहा है, कुछ तो होता है। मैं बोलूँगा, देखो बोलूँगा, लेक्चर बंद करने से पहले बोलूँगा, आ जाएगा, ठीक है। तभी से उसका क्या हुआ है, खोज हुई है, ठीक है, एनी, उसका animation का खोज हुई है, animation का खोज हुई है, ठीक है भाई, ठीक है। तो देखो मैं, मैंने कहा मेरे पास डिमांड आई कि मुझे ना ये खुद कराना है कि ये मुझे ऐसे होवर ना करना पड़े, तो ये चीज़ कैसे करूँगा, ठीक है, मैंने कहा animation से करोगे तुम, है ना, animation से करोगे, सही है। तो animation लिखा तुमने, मैंने कहा animation से करूँगा ये, अरे भाई ये क्या, ये क्या आ गया animation से, तो ठीक है मैं कर दूंगा, लेकिन इतनी सारी प्रॉपर्टी क्या आ गई, भूल जाओ भूल जाओ भूल जाओ ना, तुमने कुछ देखा ही नहीं, ठीक है। हाँ चलो जी वापिस आते हैं। अब मैं दोस्त तुम्हें एकदम प्यारी सी भाषा में समझाता हूँ animation क्या होता है, ठीक है। तो तुम्हें अगर कोई भी, ठीक है, कोई भी एक मूवमेंट को बार बार परफॉर्म कराना है, ये एक मूवमेंट ही तो है, ठीक है, इसको तुम्हें बार बार परफॉर्म कराना है, ठीक है, एक पर्टिकुलर चीज़ को बार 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 परफॉर्म कराना है, उसको ही तुम बोलते हो animation, ठीक है। अगर मैं चेक करूँ what is animation, तो क्या बताता है ये, a state full of energy enthusiasm. An animation lets and gradually change from one style to another, ठीक है। बेसिकली मैंने मूवमेंट बोला, वहां पे स्टाइल बोला, मूवमेंट में तुम क्या करोगे, ये मूवमेंट चेंज नहीं हो रहा, यहाँ था, अब मूवमेंट में मैंने बोला इसको पूरा चेंज कराना है ना, तो वो भी तुम करा सकते हो। कराऊं मैं पूरा, रुको, मैंने मूवमेंट कराया ना, करते हैं। अरे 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 हुआ, जो जो मुझे चाहिए था वो हो गया ना, वो हो गया। अभी क्या हो रहा है, गड़बड़ गड़बड़, इसको भी छोड़ो, ठीक है, इसको भी छोड़ो, लेकिन मैंने तुम्हें इसका मूवमेंट भी करा दिया और इसकी स्टेट भी चेंज हो रही है, इसका साइज भी चेंज हो रहा है, इसमें सारी प्रॉपर्टी आ सकती है तुम्हारी, ठीक है, animation में सारी प्रॉपर्टी आ सकती है। कैसे आ सकती है अभी दिखाता हूँ, ठीक है। फिलहाल इसको हटाते हैं, इसको हटाते हैं जो लिखा है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं करते हैं, बट मैंने तुम्हें समझा दिया कि उसकी एक स्टेट चेंज करना है, ठीक है, उसका मूवमेंट चेंज करना, वही तुम्हारा क्या होता है animation होता है, और बार बार चेंज करना, बस इतनी सी चीज़ है। ये स्टेट भी तो चेंज हुई है ना, ठीक है, ये सारी चीज़ें तुम्हें एकदम बहुत बेसिक सी भाषा में समझ में आ गई। अच्छा animation क्या होता है, अगर अभी भी तुम्हें नहीं आया समझ में तो दोस्त बस इतना समझ लो कि ये चीज़ मुझे बार बार करानी है, यही चीज़ मुझे रिपीट कराना है again and again and again without any hovering, ठीक है, बस इतना सा है। आया नहीं आया समझ में बता दो, ठीक है। अब animation की ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। अब यार तुमने प्रीवियस लेक्चर देखा होगा, मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है प्रीवियस प्रीवियस क्या प्रीवियस, ऐसा क्या है प्रीवियस में, है ना, ऐसा क्या है <laughs> प्रीवियस लेक्चर में तो है उसमें, तभी तो मैं बोल रहा हूँ यार। तो ये शुरू की जो चार प्रॉपर्टी है ना, ये प्रीवियस लेक्चर्स में तुम्हें इजी इजी से समझ आई थी मैंने, समझाऊंगा यहाँ भी समझाऊंगा, तो चिल चिल बैठो, ठीक है, चिल बैठो थोड़ा। बट तुम ना जिन्होंने प्रीवियस लेक्चर देखा होगा वो देखते ही समझ गए होंगे कि अच्छा ये वो वाली प्रॉपर्टी है, ठीक है ठीक है ठीक है, ये समझ गया, ये बता दो। और ये मुझे नाम से भी पता चल रही है क्या क्या नाम है इनके, ठीक है। बट तुम बस ये तो देखो, ये तो मुझे आती है क्योंकि मैंने प्रीवियस लेक्चर देख रखा है और ट्रांजिशन की बिल्कुल एग्जैक्ट ये चीज़ होती है, बस यहाँ पे नेम की जगह एक प्रॉपर्टी होता है, वो भी सेम ही मान लो तुम, बट ये चीज़ होती है, ठीक है यार, ठीक है कि नहीं ठीक है ये बताओ। बट अब तुम तो नए आए हो, मैं तो तुम्हें समझाना है तो तुम्हें समझाता हूँ, ठीक है। तो ये सारी प्रॉपर्टी है, delay, iteration count, direction, fill mode. अब मैं क्या करता हूँ दोस्त, एक एक करके इन सारी प्रॉपर्टीज को लिखता हूँ, ठीक है, एक एक करके लिखता हूँ और एक एक करके समझाना स्टार्ट करता हूँ। अब मुझे तुम्हारी चाहिए होगी अटेंशन, ठीक है, अटेंशन तुम्हें एकदम बढ़िया करके होना पड़ेगा। अब यहाँ से हमारा मेन लेक्चर स्टार्ट होता है, किसके टुवर्ड्स, animation के टुवर्ड्स, ठीक है। पहले मैंने तुम्हारा एकदम बेस बिल्ड करा, अच्छा ट्रांजिशन से ही पहले होवरिंग से ये इफेक्ट डाला, वहाँ पे एक जर्क आ रहा था, मुझे इसको स्मूथ बनाओ, अच्छा स्मूथ बन गया, ठीक है। ये मुझे बार बार कराना है, animation आया, ठीक है। अब animation आ गया, अब animation आ गया। अब देखो ध्यान से, जो animation कैसे अप्लाई होगा वो नहीं सीखा मैंने, अब मैं वो सिखाऊंगा तुमको, ठीक है। टेंशन नहीं लो, मैं, मैं आया हूँ, तुम्हारा दोस्त आया ना, अच्छे से सिखाएगा यार, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। इसके बाद तुम्हें एक पूरा इससे रिलेटेड animation से रिलेटेड लेक्चर देखने की नीड ही नहीं पड़ेगी दोस्त, ठीक है। बट शर्त यह है कि तुम इसको फर्स्ट मतलब शुरू से लेके लास्ट तक देखो, ठीक है, शुरू से लेके लास्ट तक देखो, फिर मुझे लास्ट में आके बताओ तुम्हें animation समझ में आया कि नहीं आया। तो स्टार्ट करते हैं यार, क्या स्टार्ट करते हैं, प्रॉपर्टीज लिखता हूँ फिर एक एक करके समझाता हूँ, ठीक है। प्रॉपर्टीज लिखता हूँ, पहली थी animation, ठीक है, animation क्या था, नेम, ठीक है। तो यहाँ पे animation ही था, मैं लिख दूँ क्या, चलो लिख देता हूँ भाई, लिख देता हूँ, मैंने लिख देता हूँ जल्दी से, animation नेम। देन हमारे पास था animation ड्यूरेशन, ठीक है। देन हमारे पास था animation टाइमिंग फंक्शन। ये भाई रट के आया है, इसको रटी पड़ी है। हाँ भाई मैं रट के आया हूँ भाई, तुम भी रटो यार। ये लास्ट लेक्चर में तो कराई थी, अब इसमें है क्या डिले, ये सभी तो है भाई, इसमें क्या रटना भाई। अभी तुम्हारे सामने देखिए पढ़ाई है और एक चीज़ को मैंने दस बार रिपीट किया है वहाँ पे, फिर यहाँ पे देखा है, तो आ जाती है माइंड में ऑटोमेटिकली, ठीक है। Animation delay, time, duration, name, ये चीज़ हो गया। फिर देखो अब ये चीज़ देखो वो वो थी, अब आइट्रेशन काउंट है, डायरेक्शन है, फिल मोड है। animation डायरेक्शन नहीं, iteration count, animation iteration count, सही है भाई, सही है, बजाओ एक और बार सर।
डायरेक्शन, ठीक है, फिर आएगा animation, फिल मोड। अब ये क्या क्या लिख दी है, इन प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है, ठीक है। अब मुझे तुमको उन चीज़ से वार्तालाप कराना है, ठीक है। आओ तुम्हारा इंट्रोडक्शन कराऊं इन सारी प्रॉपर्टी से। ये सात प्रॉपर्टी क्या मुझे याद करनी पड़ेंगी, क्या मुझे रटनी पड़ेंगी? मैंने कहा बिल्कुल नहीं दोस्त, मुझे भी याद थी नहीं थी यार, याद नहीं, मैं लेक्चर हटाऊंगा, ठीक है, कल परसों तुम पूछ लेना, मुझे भी याद नहीं रहेंगी, सच्ची में नहीं रहेंगी यार। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें जहाँ नीड पड़ी तुम्हें जाना है गूगल पे, ठीक है, गूगल बाबा से बोलना है what is animation in CSS, ठीक है, सारी प्रॉपर्टी आ जाएंगी, एक बार देख लेना, या फिर तुम गूगल की मदद नहीं लेना चाहते हो, यहाँ सिंपल सा लिखना, ठीक है, यहाँ सिंपल सा लिखना animation, एनीमे मत लिख देना मुझे बड़ा ही छोड़ो, ठीक है। Duration, timing function, name, delay, fill mode, iteration, direction, इन, इनको छोड़ दो, इनको छोड़ दो ना, आ गई सारी प्रॉपर्टी, ऐसी याद हो जाएंगे, लिखते लिखते याद हो जाती है भाई ये, ठीक है। समझाते हैं क्या होता है, क्या होता है। animation नेम, ठीक है, मैं यहाँ पे निशांत लिख रहा हूँ और क्यों लिख रहा हूँ अभी बताता हूँ ना। क्या यहाँ पे मैं अपना नाम लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकते हो, जो मन में आए वो लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, जो मन में आए वो लिख सकते हो, जिसका नाम लिखना लिख सकते हो, बट क्या मतलब होता है इसका लिखने का, मैं वो समझाने आया हूँ, है ना। animation नेम, मैं देखो एनिम नेम डाल दिया, ठीक है, एनिमा नेम। तो ये यार शॉर्ट मतलब ट्रिक होती है कि आधा नाम किसी का लिख लो, मतलब तुम पता क्या टाइप करते हैं, animation, फिर तुम डैश लगाते, फिर नेम लगाते, ऐसे करके करते हो तुम, ऐसा मत करना दोस्त, ठीक है, ऐसे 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 नहीं करते तुम यार, मैं पढ़ा रहा हूँ तुम्हें तो, तो कुछ अच्छा सा पढ़ाता, तुम एनी डालो, नेम डाल दो, तो कुछ हिस्सा वो उसमें से लेगा, कुछ उससे लेगा और उससे रिलेटेड प्रॉपर्टी तुम्हें बता देगा, इसी तो शॉर्टिंग कहते हैं, है ना। अच्छा ये कैसे, रुक जाओ रुक जाओ, बाद में बात की बात है ना। हाँ, animation नेम, अब animation नेम में मैंने बोला निशांत, है ना, ठीक है। अभी निशांत बोला, इसका काम कहाँ आएगा ये बता दो, तो मैंने बोला इसका काम कहाँ आएगा, एक चीज होती है जिसको मैं अभी बोलूंगा, भूल जाना है क्या लिखा मैंने, है ना, ये भूल जाओ मैंने क्या लिखा, बट इतना समझ लो कुछ तो होता है, उसके बाद हम यहाँ पे ना एक नाम देते हैं animation का। बेसिकली ये animation का नाम दिया और ये keyframes, ठीक है, ये animation, ये क्या, ये क्या, बस यहाँ समझ लो, यहाँ पे तुम्हारा animation का नाम आएगा। अब ये की फ्रेम क्या होगा अभी बताऊंगा, दो मिनट रुक जाओ, बट पहले मुझे ये बताने दो ना, ये बताने दो animation की प्रॉपर्टी, फिर तुम्हारा की फ्रेम बता के काम खत्म। चलो जी निशांत, ठीक है, इस की फ्रेम को बेसिकली इतना समझ लो, की फ्रेम को मैंने किस animation के ऊपर अप्लाई किया वो ये चीज़ बता रही है। की फ्रेम को मेरे दोस्त मैंने किस animation के ऊपर अप्लाई किया वो ये है, वो यहाँ पे तुम्हारा वो animation का नाम आएगा, ठीक है, animation का नाम आएगा, ये की फ्रेम animation का नाम की फ्रेम अप्लाई कर रहा हूं मैं इस नाम के animation पे, और क्या अप्लाई कर रहा हूं वो इसके अंदर आएगा, वो सारी चीजें, ठीक है, वो सारी चीजें इसके अंदर आएंगी। कब आएंगी अभी पहले ये समझ लो दोस्तों ना, इतना समझ में आया। animation का नाम दिया और ये नाम और ये नाम इक्वल होना चाहिए, क्योंकि ये की फ्रेम तुम अप्लाई कर रहे हो इस नाम के animation पे। आई चीज समझ में आई कि नहीं आई ये बता दो दोस्त। आ गई, इजी थी, कोई डिफिकल्ट था नहीं था, बोलो नहीं बिल्कुल नहीं, आ गया दोस्त समझ में, ठीक है, आ गया भाई समझ में, आगे बोलो आ गया भैया समझ में अच्छे से ये वाली चीज तो, ठीक है, डन, इतनी चीज डन। चलो जी आगे बढ़ते हैं, आगे की प्रॉपर्टी देखते हैं, animation ड्यूरेशन। अभी animation ड्यूरेशन क्या होती है, मैं अगर तुम्हें सिंपल सी भाषा में बताऊं, ठीक है, एक ही एकदम शुद्ध हिंदी में, ठीक है, तो animation ड्यूरेशन सिर्फ इतने से चीज होती है जो कि तुम्हारे animation को कंप्लीट करती है, ठीक है, animation की एक आइट्रेशन कंप्लीट करती है। अभी आइट्रेशन क्या है, तो तुमने डायरेक्ट ना रिलेशन कर दिया इससे, मैंने कहा रिलेशन कट करो, सिंपल सी भाषा समझो, animation ड्यूरेशन सिर्फ इतना सा होता है जो कि तुम्हारा animation को कंप्लीट करता है। नहीं आ रहा समझ में, बिल्कुल नहीं आ रहा। ये वन सेकंड लिखा है, इसको तुम करो पाँच सेकंड, तो ध्यान से देखो, अब देखो ट्रांजिशन ड्यूरेशन फाइव सेकंड हो गई, तो ये पाँच सेकंड में अपनी चीज कंप्लीट करेगा। यहाँ पे तुम दस सेकंड ले लो, दस मिनट ले लो, जो मन में आए मेरे दोस्त वो दे दो, बट ये उतना टाइम लेगा इस पूरी चीज को कंप्लीट करने में, किस पूरी चीज को, इस पूरी चीज को। आया समझ में? ठीक है, आया समझ में। अगर तुमने प्रीवियस lecture देखा होता ये तुम्हें मैंने मेरे बोलते ही समझ में आ गया होता, ठीक है, मेरे बोलते ही समझ में आ गया होता। तो ट्रांजिशन तुमने पढ़ लिया, ठीक है, मैं मान के चल रहा हूं। तो यहाँ पे ड्यूरेशन दी है, तो मैंने क्या बोला था, होवर करने के बाद पांच सेकंड ले और पांच सेकंड के बाद मुझे ये आउटपुट दे दे। होवर करने के बाद मेरे दोस्त ये पांच सेकंड ले और पांच सेकंड के बाद ये आउटपुट दे दे, बस। animation ड्यूरेशन भी ऐसा ही है, ठीक है, लिखते हैं animation ड्यूरेशन, ठीक है, ऑटो, ऑटो मत लो भाई साहब, ठीक है, हम अपनी तरफ से डिफाइन करेंगे कुछ चीजें, जैसे कि ऑटो का मतलब ये होता है कि जो उसको नॉर्मल टाइम लग रहा है, ठीक है, जो उसको नॉर्मल टाइम लग रहा है। बट अब हम क्या बोलेंगे, अब हम अपनी तरफ से देंगे, तो हमने लाइक इसमें पांच सेकंड लिख लिया, ठीक है, सेक ये नहीं लिखना, बस एस लिखना है ना, बस काम डन, इतनी चीज है, ठीक है। animation ड्यूरेशन, और यहाँ पे एम एस भी लिख सकते हो, ठीक है। अब एम एस क्या होता है, मिली सेकंड होता है। अब एक सेकंड में कितने मिली सेकंड होते हैं, अब एक सेकंड में हजार मिली सेकंड होते हैं, यही तुम्हारा इक्विवेलेंट है वन एस के। आई की नहीं आई चीज समझ में दोस्त, बोलो आ गई है, ठीक है दोस्त। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वन सेकेंड, ठीक है। इन प्रॉपर्टीज में ज्यादा अच्छे से ध्यान दूंगा, ठीक है, थोड़ा सा टाइम जाएगा, बट ये मैं शर्त कह रहा हूँ, ठीक है, ये शर्त लगा लो, शर्त लगा लो मुझसे तुम दोस्त, ये तुम्हें जब ये खत्म होगा lecture, ठीक है, अगर तुम बने हुए हो तुम्हें animation से रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं आएगी दोस्त, ये मैं बोल रहा हूँ, सही है। चलो animation टाइमिंग फंक्शन क्या होता है, अब ये बता दोगे जरा, मैंने कहा बताता हूँ क्या होता है, क्योंकि तुमने प्रीवियस lecture तो देखा नहीं, तो बताऊंगा तो मैं ही, है ना। animation टाइमिंग फंक्शन, चलो <clears throat> लिखते हैं पहले animation टाइमिंग फंक्शन।
यही तो लिखना है, लिख लो। अब ये क्या है, तो ध्यान से देखो, यहाँ पे मैं कुछ लिखूंगा टाइमिंग फंक्शन, अभी समझाऊंगा उनका मतलब क्या है ना। देखो ease in, ease out, ease out. अगर तुमने प्रीवियस लेक्चर <laughs> देखा होता तो तुम्हें पता होता यार, चीजें पता होता ईज इन। बट मैं देख रहा हूँ कितना अच्छा हूँ भाई, सारी चीजें बता रहा हूँ, वरना ये बोल देता भाई प्रीवियस लेक्चर में करके आए हो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बट नहीं, ऐसे नहीं होता। तो क्या ईज इन का मतलब क्या होता है, तो ध्यान से समझो। ईज इन का, ईज इन का मतलब इतना होता है, इन का मतलब होता है जहां से तुम्हारा ये पर्टिकुलर चीज होना स्टार्ट हो रही है, बेसिकली स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, एंट्री पॉइंट, कुछ भी बोलो, स्टार्टिंग पॉइंट बोलो दोस्त, एंट्री पॉइंट बोलो, जो मन में आए वो बोल लो इसको तुम, आई चीज समझ में, जो मन में आए वो बोल लो इसको, इनका मतलब। तो ईज का मतलब होता है स्मूथ स्लो, ठीक है, ऐसा एकदम शुद्ध भाषा में समझाऊं, हल्का, ठीक है, थोड़ा स्पीड कम। तो स्टार्टिंग में ना स्पीड कम होगी, लास्ट में जाके बढ़ जाएगी। कैसे देखो, स्टार्टिंग में मैंने क्या बोला, ईज इन, यानी in, ease in, ease in का मतलब स्टार्टिंग में स्पीड कम और बाद में ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। देखो स्पीड कम कम कम, बढ़ी, बढ़ना स्टार्ट हुई, बढ़ना स्टार्ट हुई, बढ़ना स्टार्ट हुई, बढ़ना, ठीक है। और मैं तुमको ऐसा करके समझाऊं, देखो कम कम कम, बढ़ी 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 बढ़ी, बढ़ गई। ये होता है तुम्हारा ईज इन। अभी होता है टाइमिंग फंक्शन, और दिखाता हूं तुम्हें ईज आउट। ईज आउट का मतलब लास्ट में जब उसका एक animation या ट्रांजिशन या होवरिंग इफेक्ट का एंड हो रहा हो, ठीक है, एंडिंग पॉइंट, तब तुम्हारा ये ईज हो जाए, मतलब ईज मतलब स्मूथ हो जाए, स्लो हो जाए। तेज हुई शुरू में, तेज हुई, तेज हुई, तेज हुई, हल्की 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 हल्की, आया कि नहीं आया समझ में, ईज आउट यही होता है। फिर कुछ लीनियर वीनियर भी होता है, ठीक है, लीनियर करके भी चीज होती है। बेसिकली ये एकदम कांस्टेंट स्पीड रहेगी, ठीक है, कांस्टेंट स्पीड रहेगी, जिस स्पीड से चलेगा और जिस स्पीड पे रुकेगा सेम रहेगा, रास्ते में कोई स्पीड का एकदम कोई दिक्कत नहीं होगी, सभी सेम रहेगा, ठीक है। ये चीज आ गई समझ में, ठीक है, ओके, ये चीज मुझे समझ में आ गई। अब ये यहाँ लीनियर दिया है, और एक चीज और समझाता हूँ तुम्हें, ठीक है, जो बेसिक मतलब है टाइमिंग फंक्शन का। जैसे मैंने ये बताया ना तुम्हें, देखो जिस हिसाब से हो रहा है वैसे ही तुम्हारा animation होगा, उसी स्पीड के हिसाब से होगा। बट अगर मैं तुम्हें एकदम शॉर्ट भाषा में, ठीक है, एकदम शुद्ध भाषा में, एकदम हिंदी में बताऊं कि ये क्या होता है, ठीक है, तो ये टाइमिंग एक स्पीड, ठीक है, गति का गति, स्पीड को गति बोलते हैं ना, गति का एक ग्राफ होगा। अब ग्राफ को पता नहीं हिंदी में क्या बोलते हैं, गति का ग्राफ होगा, कैसे तुम्हारी गति स्टार्टिंग में और कैसे तुम्हारी गति लास्ट में, और बीच में तुम्हें किसी पॉइंट पर गति घटानी है बढ़ानी है वो भी कर सकते हो तुम। कैसे कर सकते हो, देखो ध्यान से देखो, अब मैंने जो बोला है मैं अपनी बात को एक्सप्लेन करता हूँ दोस्त, ठीक है। ये देखो दिख रहा है, अब मैं तुम्हें एक चीज दिखाता हूँ ना, होवरिंग, ये मैंने ये लगा रखा है ईज इन आउट। अब देखो ये ध्यान से देखो, शुरू में था ऐसा तेज गया, बाद में जाके रुक गया। अब देखो ग्राफ तुम्हें मैं बनाना सिखाता हूँ, है ना, तुम्हें कोई तुम्हें चाहिए कल को नीड है तो देखो तेज हुआ, हाँ, रुका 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 रुका, नीचे आया, मतलब नीचे आने का मतलब रुक गया बिल्कुल, है ना, रुक गया, फिर एकदम से बढ़ गया, देखो रुका, बैक गया, हुआ। बेसिकली बैक लगता है जब जब ये नीचे आ जाता है ना तो बैक झटका लगता है एक, ये देखो जूम जूम। अब इसको कॉपी करो, ठीक है, इसको बोलते हैं क्यूबिक बिजर। बेसिकली इसको तुम ना डिफरेंट पॉइंट्स पे अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। ये पॉइंट्स है, किस पॉइंट पे क्या स्पीड होनी चाहिए, देखो किस पॉइंट पे क्या स्पीड होनी चाहिए, वो ये तुम्हारी चीजें हैं। चीज आई कि नहीं आई दोस्त समझ में, ठीक है, मैं अच्छे से बता रहा हूँ, ठीक है, मेरी तरफ से कोई कमी नहीं रहेगी, बस तुम्हारी तरफ से रह जाएगी कि तुम पढ़ लेंगे नहीं यार, तुम तुम ना आलस कर दोगे। ये ये पच्चीस मिनट हो गए हैं शायद से तुम यहाँ तक आए भी ना हो, ठीक है, आए हो तो यार एक बार लिख दो कमेंट में I am here दोस्त, ठीक है। हाँ, क्यूबिक बिजर। अब देखना जो मैंने पहले क्या होगा, जाएगा तो रुकेगा, थोड़ा सा पीछे आएगा, फिर एकदम से चला जाएगा, पीछे जाएगा हल्का सा, हल्का सा गया, जू। ये तुम्हारा स्पीड है, तुम स्पीड तो कंट्रोल कर रहे हो यार, डिफरेंट पॉइंट्स पे स्पीड कंट्रोल कर रहे हो। टाइमिंग फंक्शन यही होता है कि टाइम के साथ क्या तुम्हारी स्पीड वेरी कर रही है, बस इतना सा, इतना मतलब समझ लो, ज्यादा अगर मैं समझाऊंगा तो तुम कंफ्यूज हो सकते हो। लीनियर का मतलब स्मूथ जाएगा, कांस्टेंट स्पीड पर जाएगा, ठीक है। हाँ वापिस आओ, टाइमिंग फंक्शन समझ में आ गया और मैंने यहाँ पे लिख दिया लीनियर, ठीक है। animation डिले, अब animation डिले का मतलब ये ट्रांजिशन डिले से रिलेट करके पढ़ाता हूँ, अभी बताऊंगा एग्जांपल। डिले का मतलब सिर्फ ये हो गया देखो कि कितना डिले हो रहा है, ठीक है, उस पर्टिकुलर चीज को होने में कितनी देरी हो रही है, बस इतनी सी चीज है। नहीं आ रही समझ में? देखो मैं बोलूंगा तुमको समझा ही देता हूँ, है ना। क्यूबिक बिजर लिखा, यहाँ पे मैं डिले लिखूंगा, कितना लिखूंगा, फॉर एग्जाम्पल थ्री सेकंड लिख दिया, तो जो animation होगा ना होवर के बाद वो तीन सेकंड के बाद होगा। यकीन नहीं आ रहा, काउंट करो तीन सेकंड, एक दो तीन, ठीक है। लिया कितने सेकंड इसने, टोटल पांच सेकंड लिए होने में। अब तुमने एक सेकंड ले लिया, अब देखना तीन सेकंड बाद स्टार्ट होगा और एक सेकंड के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। एक दो तीन, एक सेकंड के वो वो ही है ना। देखो अब देखो दस सेकंड लिया, तुम्हारा थोड़ा सा टाइम ले रहा हूँ लेकिन तुम्हें चीजें समझ में आ जाएंगी। अब देखो स्टार्ट होगा, दस सेकंड लेगा, पूरे आराम के साथ पीछे जाएगा, देखो आराम के साथ पीछे आएगा, पूरा एकदम दस सेकंड का अच्छे से उपयोग करेगा। अब जब आगे आएगा तो थोड़ा सा आराम से आएगा, ये देखो पूरे दस सेकंड लिए दोस्त ने, पूरे दस सेकंड लिए हैं तुम्हारे। सही है, आई चीज समझ में यार, आ गई होगी चीज समझ में, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या बोला, डिले, ठीक है, तो animation, animation डिले।
कितना दे दो, देखो एम एस दिखा रहा है, मुझे चाहिए for five, for example five second मुझे डिले दे दो, पाँच सेकंड बाद वो animation होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> आइट्रेशन काउंट क्या होता है, मैंने यहाँ पे पाँच सेकंड लिख दिया। यार आइट्रेशन काउंट सिर्फ ये होता है कि तुम्हें कितनी आइट्रेशन चलानी है उस पर्टिकुलर animation की, ठीक है, मतलब कितनी बार वो animation चलाना है, एकदम शुद्ध भाषा में इतनी, कितनी बार मुझे मेरे दोस्त animation चलाना है, बस इतना तुमने समझ लिया, तुमने आइट्रेशन काउंट समझ लिया है। फॉर एग्जाम्पल मुझे एक बार चलाना है, नहीं दो बार चलाना है, नहीं तीन बार चलाना है, ये तीन कैसा बन गया, तीन बार चलाना है, नहीं चार बार चलाना है, पांच बार चलाना है, मर्जी है तुम्हारी, चला लो। अब ये चलाने से क्या मतलब हो जा, अरे मैंने म्यूट कमेंट म्यूट कमेंट कर दिया क्या, नहीं तो अच्छा तीन सेकंड दिए, तीन सेकंड को हटाओ दोस्त, तुरंत दिखाओ रिजल्ट। देखो ये एक बार होगा animation, अभी अभी हुआ नहीं पूरा है ना, ये एक बार हुआ एक, फिर जो दोबारा होगा ये दो बार, तो कितनी बार चलाना है, क्या तुम्हें बार बार चलाते रहना है, वो तुम्हारे ऊपर बात है दोस्त, तुम्हारे ऊपर बात है। उसके लिए क्या लिखना पड़ेगा, इनफाइनाइट लिखना पड़ेगा, चलता रहेगा चलता रहेगा, तुम सो जाना तुम उठ जाना, ये नहीं रुकेगा, ये नहीं रुकेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आइट्रेशन काउंट भी लिख लेते हैं, ठीक है, animation आइट्रेशन काउंट कितनी बार, दो बार चलाते हैं इनिशियली, ठीक है। अब ये चीजें क्या होती है, animation direction, animation fill mode. दो मिनट रुकोगे दोस्त, दो मिनट रुकोगे, पहले ये सारा प्रैक्टिकल नॉलेज करके दिखा दूं इनका ना, इतना अभी तक लिखा है, इसकी अगर एक बार प्रैक्टिकल नॉलेज हो जाए तो ज्यादा सही रहेगा, तो ज्यादा सही रहेगा तुमको भी और मुझे भी। चलो स्टार्ट करते हैं इनकी प्रैक्टिकल नॉलेज, है ना, ठीक है। भाई क्या हो गया, इसकी प्रैक्टिकल नॉलेज करना स्टार्ट करते हैं। चलो अब प्रैक्टिकल नॉलेज कैसे स्टार्ट करेंगे, animation आइट्रेशन काउंट दो लिख जाए, ये लिख जाए, ठीक है। अब ये की फ्रेम क्या होता है अभी बता दूं, बट मैं कुछ चीज लिखूंगा, घबराना नहीं है, ठीक है, कुछ चीज लिखूंगा, घबराना नहीं है, प्लीज से नहीं घबराना। तुम्हें मैं रिलेट करके दिखा दूंगा कि क्या मैंने क्या हुआ है ना। इसको होवर करते हैं बंद, अब होवर का काम नहीं रहा। अब मुझे निशांत ने क्या, निशांत जी ने क्या सिखा दिया है, animation सिखा दिया है, तो animation का उपयोग करेंगे। हमने कोई डिले लिया था वहाँ, एक दो तीन, ये होवर चल रहा है क्या, हाँ, एक दो तीन, हमने कुछ तो लिया होगा डिले, कितना लिया, पाँच सेकंड डिले लिया, वाओ वाओ पाँच सेकंड, एक सेकंड डिले लो, देखो एक चलना स्टार्ट हो जाएगा, रिफ्रेश कर लो, चल जा भाई, दो बार चला, दो बार चला, दिखा दो बार चला, हाँ। अभी तुमने क्या लिखा, अभी देखो, अभी अभी इसको इग्नोर करना, ठीक है, अभी इग्नोर करना, बस तुम्हें मैं बता रहा हूँ।
आइट्रेशन काउंट समझो दोस्त, एक दो तीन, आ गई समझ में दोस्त, आ गई हाँ, है ना। अब अब डिले का मतलब तुम्हें ऑलरेडी पता चल गया, देखो एक सेकंड ले रहा है लीनियर, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ये थोड़ा हीरो बन जाऊँ, ठीक है, थोड़ा हीरो बन जाऊँ तो यहाँ पे ये पेस्ट कर दो, है ना, तो हीरो बन जाओगे तुम। स्टार्ट हो जा भाई, अरे दोस्त, ठीक है, ये थोड़ा हीरो बन जाओगे, बनो भाई, हाँ, एक दो तीन, आया समझ में, आया समझ में, आ गया होगा दोस्त समझ में, ठीक है। ये बेसिक बेसिक चीज़ तो तुम्हें इजी से समझ में आ रही है। इसका काम अगर मैं ये हटा दूँ ना, चलेगा ही नहीं, चलेगा ही नहीं भाई, चलेगा ही नहीं। तुम बोलेगा क्या कह रहे हो, इसको तुम्हें यहाँ से कनेक्ट करना पड़ेगा, इसके नेम के थ्रू ये कनेक्ट हो रहा है दोस्त, ठीक है। ड्यूरेशन कितनी सेकंड में हो रहा है, लाइक पाँच, पाँच सेकंड लिख दो, पाँच सेकंड लेगा, आराम के साथ होगा। एक आइट्रेशन पाँच सेकंड लेंगी और पाँच पंद्रह सेकंड तुम्हारी टोटल जाएंगी, ठीक है। पाँच गई, पाँच तुम्हारे यहाँ जाएंगी, पाँच तुम्हारी वहां जाएंगी, टोटल पंद्रह सेकंड हो गई। नहीं यकीन आ रहा तो काउंट कर लो दोस्त, ठीक है, काउंट कर लो, खत्म, animation खत्म। ये चीज समझ में आई कि नहीं आई दोस्त, ये बता दो। आ गई। अब मुझे तुम्हें ये समझाना है, ठीक है, ये समझाना है, ये मैं तुम्हें समझाता हूँ, ठीक है, ये मैं तुम्हें बहुत अच्छे से समझाता हूँ, समझो, ध्यान से समझना है ना दोस्त, ध्यान से समझना है ये। चलो आओ समझाऊं मैं तुमको ये चीज, ये चीज क्या है, है ना। देखो ये चीज ली मैंने, ठीक है। अब ध्यान से समझना दोस्त, प्लीज से ध्यान से समझना है ना, कंफ्यूज नहीं होना। ये चीज क्या है पहले ये बताओ ना, ये चीज क्या है। तो यार ये जो की फ्रेम लिखा है ना, ये बेसिकली कीवर्ड मान लो, है ना, कीवर्ड तुम इसको समझ लो कि ये कीवर्ड है की फ्रेम करके। अब तुम्हें थोड़ी सी वीडियो एडिटिंग की नॉलेज है, हाँ या ना का जवाब दो, नहीं है, मैं मान के ही चल रहा हूँ तुम्हें नहीं है। तो देखो की फ्रेम का मतलब ये मान लो की पॉइंट्स मान लो, है ना, की पॉइंट्स मान लो, ऐसा मान सकते हो तो की पॉइंट्स मान लो। तो तुमने क्या किया, एक कीवर्ड यूज किया at the rate key frame करके, उसके आगे तुमने ये अपना animation का नाम दिया, ठीक है, animation नेम दिया, ठीक है, animation का नेम दे दिया, तुमने करली ब्रेसेस लगाए और स्टार्ट कर दिया अपना काम, ठीक है। अब ये फ्रॉम क्या है, टू क्या है, कहाँ से animation, मतलब animation की इनिशियल कंडीशन क्या रहेगी और तुम उसको कैसा देखना चाहते हो टू पे। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दिल्ली में हूँ, ठीक है, तुम बॉम्बे में बैठे हो, मुझे तुम नहीं बैठे हो बेसिकली, सुनो, मैं दिल्ली में हूँ और मुझे जाना है बॉम्बे, तो फ्रॉम दिल्ली तो टू कहाँ जाना है, बॉम्बे, दिल्ली से मुझे बॉम्बे जाना है। तो इस निशांत जहाँ पे ये animation लगा हुआ है उस animation को इस विड्थ से लेके इस विड्थ पे जाना है और इस हाइट पे जाना है, इन कंडीशंस को मैच कराना है। आई की नहीं आई समझ में बात, आई की नहीं आई समझ में बात, तो फ्रॉम और टू वहीं से यूज हो रहे हैं, बस ये समझो, बस फ्रॉम और टू का उसी के कॉन्टेक्स्ट में उपयोग हो रहा है। अगर तुम ये समझ गए हो दोस्त, तुम सब कुछ समझ गए हो, मैं ये मान के चल रहा हूँ, अगर तुम ये समझ गए हो तो सब कुछ समझ गए हो।
की पर फ्रेम का काम क्या हो रहा है, अब देखो ये चीज़ मैंने फ्रॉम लिखी टू लिखी, ठीक है, ये चीज़ तुम्हें समझ में आ गई। अभी की फ्रेम थोड़ा और अच्छे से समझाऊंगा, एक चीज़ और यूज करूंगा मैं, फ्रॉम और टू की जगह आ जाएगी। बट ये बताओ ये चीज़ आई कि नहीं आई समझ में। ये animation का नाम है की फ्रेम अप्लाई किया, बेसिकली की फ्रेम तो अप्लाई करना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे तुम कुछ की दे रहे हो। की क्या है तुम्हारे पास, दो की है, एक तो फ्रॉम वाली और एक टू वाली। फ्रॉम इनिशियल कंडीशन क्या है, इनिशियल कंडीशन मेरी ये है, कुछ भी ये, ये नहीं जो ऊपर तुमने डिफाइन की हुई है उससे मैच करें ना, ना बिल्कुल ना, यहाँ पे कुछ भी दे सकते हो, ठीक है, जो मन में आए वो दे सकते हो, बट तुम उसको कैसा देखना चाहते हो टू पे, कैसा देखना चाहते हो टू पे, ये तुम्हें दिखा देगा। ये है पूरा इसका मतलब, ठीक है, ये, ये पूरा इसका मतलब मैंने तुम्हें समझा दिया है दोस्त, एकदम इजी लैंग्वेज में, ठीक है। देखो फ्रॉम हो जाए स्टार्ट, फ्रॉम कंडीशन देखो वो थी एकदम नॉर्मल, और इसको मैं कैसा देखना चाहता हूँ लास्ट में जब खत्म हुआ animation ऐसा सा, ठीक है, ऐसा सा। अब ये क्यों इतना मचल रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे लीनियर नहीं लगा रखा है, लीनियर लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म होगा। अभी तुम बेटा छुपा रहे हो दो प्रॉपर्टी, मैंने कहा दो मिनट रुक जाओ दोस्त, दो मिनट रुक जाओ, बता रहा हूँ, बता रहा हूँ ना, बता रहा हूँ वो भी। ये चीज़ें मुझे समझ में आ गई हैं, अच्छे से आ गई हैं ना, कोई दिक्कत वाली बात बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अब तुम यहाँ पे ना ऐसा बीजीसी भी लिख सकते हो, ठीक है, इनिशियली, इनिशियली क्या, इसको छोड़ो। अब देखो इनिशियली ना मैं यहाँ पे बीजीसी में दे दूँ, ठीक है, येलो, और तुम्हारे पास जब ये animation खत्म हो तुम्हारे पास बीजीसी आए कुछ, आ, क्या मानो, क्या कौन सा कलर ले, कौन सा कलर ले, ग्रे, ठीक है। तो देखो इनिशियल कंडीशन येलो कलर, और खत्म होते होते वो ग्रे हो जाएगा, खत्म होते होते वो ग्रे हो जाएगा। कर सकते हो ये चीज़ अप्लाई कर सकते हो दोस्त, ठीक है। जब ये animation खत्म हो तो तुम क्या करो, ट्रांसफॉर्म वाली प्रॉपर्टी लगा दो और ट्रांसलेट कर दो, ठीक है, एक्स डायरेक्शन में कितना, 200 पिक्सल। देखो अब ये क्या हो रहा है, ये भी तो बताओ क्या हो रहा है। मैंने कहा उसके लिए देखना पड़ेगा तुमको, है ना, उसके लिए देखना पड़ेगा दोस्त। कौन सा lecture, lecture नंबर 14, ये क्या हो रहा है, है ना, ये चीज़ देखनी पड़ेगी दोस्त। आ गई है समझ में, ठीक है। ये ट्रांसफॉर्म लिखा, ठीक है। एक काम करो, मार्जिन लगा सकता हूँ मैं, है ना, मार्जिन करके कुछ लिख सकता हूँ, मार्जिन टॉप। ये तो गजब चीज़ है भाई, ये तो गजब चीज़ है ना। हाँ आया सही समझ में। तुम बेसिकली उसको कैसा देखना चाह रहे हो, ठीक है, कैसा देखना चाह रहे हो पूरी जर्नी में, और लास्ट में उसका रिजल्ट कैसा है, वो ऐसा सा है, ठीक है। अब तुम ना ज़्यादा होशियार मत बनो, है ना, ज़्यादा होशियार मत बनो। अब तुम्हें मुझे वो वाली दो प्रॉपर्टी जो छोड़ी थी तुमने, वो दो थी, हाँ दो थी, तीन पाँच तो हमने समझा दी, वो समझा दो। एक थी animation डायरेक्शन, क्या होता है ऑल्टरनेट, ठीक है, ऑल्टरनेट रिवर्स, नॉर्मल रिवर्स। अब रिवर्स में क्या होगा देखो क्या होगा, ध्यान से खुद ऑब्जर्व करो समझ जाओगे। भाई चल जहाँ चला, समझ रहे हो ऑल्टरनेट में क्या हो रहा है, मतलब रिवर्स में क्या हो रहा है। रिवर्स में मेरे दोस्त सिर्फ इतना हो रहा है कि ये तो टू तुम्हारा फ्रॉम वन गया और फ्रॉम टू, बस बेसिकली अब तुम्हें ना, अब तुम्हें ना दोस्त, पहले तुम क्या कर रहे थे, यहाँ से यहाँ आ रहे थे ना, अब तुम्हें क्या करना है, अब तुम्हें यहाँ से यहाँ जाना है रिवर्स लगाते ही, इतना सा है ये जो कंडीशन है, इस कंडीशन से लेके इस कंडीशन पे पहुंचना है बस। ये चीज समझ में आई कि नहीं आई दोस्त ये बता दो। बहुत ही ज्यादा इजी, बहुत ही ज्यादा स्मूथ तरीके से मैं बता रहा हूँ, लाइक अ ट्रांजिशन, ठीक है। और मैंने ड्यूरेशन ली है दस सेकंड की, तो बहुत ज्यादा आराम के साथ चलना है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं, तुम्हें समझ में आनी चाहिए चीजें, ठीक है। फ्रॉम टू वाली चीज समझ में आ गई है, ठीक है, आ गई है रिवर्स। अच्छा ऑल्टरनेट रिवर्स, ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट में क्या होगा देखो, <clears throat> पहली ये चीज ये आई, ठीक है, दूसरी चीज ये गई, आई ये चीज समझ में आ रही है, फिर जाएगी ऐसे। तो ऑल्टरनेट में क्या हो रहा है दोस्त, चलते जल्दी जल्दी समझते हैं। पहले क्या हो रहा है, ऐसे समझाता हूँ ना, इससे समझाता हूँ, ठीक है। इसको इरेज कर दूं, ये तो आ गया होगा ना समझ में दोस्त, है ना, इसको इरेज कर देते हैं, अच्छे से आ जाएगा। तो यार देखो ऑल्टरनेट में क्या हो रहा है मेरे दोस्त, ठीक है, ऑल्टरनेट में फॉर एग्जांपल यहाँ से पहले यहाँ से यहाँ जा रही है, ठीक है, फिर इस कंडीशन से यहाँ जा रही है, depending on your iteration count, ठीक है, जितने आइट्रेशन काउंट, अगर इन्फिनिटी है तो ये ऐसे चलती रहेगी, ठीक है, ये यही चलता रहेगा, ये रुकेगा नहीं कहीं कभी भी, है ना, ये रुकेगा नहीं कभी भी। बट फॉर एग्जाम्पल मेरे पास तीन आइट्रेशन काउंट है, पहले यहाँ से यहाँ गया, फिर यहाँ से यहाँ गया, फिर यहाँ से यहाँ आया, ये है, ठीक है, ये है। देखो वही चीज़ हो रही है, पहले देखो यहाँ से चल जा, हाँ यहाँ से वहां जाएगा और वहां से वापिस आएगा, फिर इसी से ऑल्टरनेट, ठीक है, वन जीरो वन जीरो, ये चीज हो रहा है। आया रिवर्स समझो, ऑल्टरनेट रिवर्स उधर से स्टार्ट होगा रिवर्स, ठीक है, चल उधर हो, अरे भाई तो रिफ्रेश करना पड़ता है भाई इसे। अब देखो <clears throat> और तीन आइट्रेशन होंगी, तीन आइट्रेशन होगी, ठीक है, हाँ आया कि नहीं आया समझ में दोस्त ये बताओ। आ गया, बोलो आ गया। रिवर्स में क्या हो रहा है यार, रिवर्स का बताओ। मैंने कहा रिवर्स का जानना है तुमको, हम जनाते हैं। रिवर्स में यार ये हो रहा है, पहले तुम्हारा ऑल्टरनेट में क्या हो रहा था स्टार्टिंग, अरे भाई हाँ देखो ऑल्टरनेट में क्या हो रहा था, फ्रॉम से यहाँ जा रहा था, है ना। अब तुम्हारा क्या हो गया, अब तुम्हारा रिवर्स का सीन हो गया ना, अब तुम्हारा रिवर्स का सीन हो गया। तो रिवर्स के सीन में क्या हुआ, यहाँ से यहाँ जा रहा है, यहाँ से यहाँ जा रहा है और यहाँ से यहाँ जा रहा है, बस। रिवर्स तुमने समझा था ना। अब रिवर्स का मतलब, पहले रिवर्स तो ये हो रहा था कि पीछे से चलेगा, बेसिकली टू से चलेगा और फ्रॉम तक जाएगा, टू से चलेगा फ्रॉम तक जाएगा, टू से चलेगा फ्रॉम तक जाएगा। लेकिन अब चल रहा है टू से फ्रॉम तक, फ्रॉम से टू तक, टू से फ्रॉम तक। और रिवर्स ऑल्टरनेट में क्या चल रहा था, फ्रॉम से टू, टू से फ्रॉम, फ्रॉम से टू। आ गई होंगी यार चीजें समझ में, आई कि नहीं आई। बेसिकली तुम्हें शुरू की चीज समझनी पड़ेगी, लास्ट तो बीच में आके इक्वली बन जाती हैं चीजें। कहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये चीज समझना पड़ेगा बस, और कुछ नहीं है। बोलो आ गई है चीज समझ में, आ गई है, ठीक है, ये चीज भी तुमने समझा दी, बहुत सही है। अब एक चीज और है वो और बता दो, ठीक है, animation फिल मोड बता दो। फिल मोड क्या होता है, मैंने कहा देखो क्या होता है, बैकवर्ड लिखा, ठीक है, इसको क्या करते हैं, इसको ऐसे कर देते हैं, चलेगा, चल जा <laughs> भाई, चल जाया कर भाई, रिफ्रेश क्यों करना पड़ता है मुझे। हाँ ये देखो इजी पीजी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ध्यान से देखना, ऑब्जर्व करना। तीसरा आइट्रेशन हो गया, ठीक है, बैकवर्ड में ये हुआ, फॉरवर्ड बोले तो, फॉरवर्ड बोले तो ध्यान से देखना, ऑब्जर्व करना, मैं कह रहा हूं अगेन एंड अगेन ऑब्जर्व करना, अभी भी कह रहा हूं एक आइट्रेशन बची है, जाओ दस सेकंड पीछे दोबारा से देखो, चलो देखो देखो ध्यान से देखो, आया कि नहीं आया दोस्त समझ में, ये बता दो, हाँ या ना चाहिए मुझे तुम्हारी, और तुम्हें पता, पता चल गया होगा कि क्या हुआ है, ठीक है, तुम्हें पता चल गया होगा कि ये क्या हुआ है, ठीक है। इजी भाषा में समझाऊं यार तुम्हें, ठीक है, जो कि मेरा तरीका है तुम्हारा। अगर तुमने लगाया है बैकवर्ड, ठीक है, फिल मोड में, बैकवर्ड की स्पेलिंग क्या कर दी मैंने, ठीक है, अगर तुमने लगाया है बैकवर्ड तो बेसिकली बैकवर्ड तुम्हारी इन सिंपल भाषा तुम बोलो इसे स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट बस। तो तुम्हारा जो स्टार्टिंग पॉइंट है ना, animation वहां के खत्म हो जाएगा। इतना सा वर्ड मैंने देख लो, बैकवर्ड का मतलब सिर्फ इतना सा होता है दोस्त, स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट पे आके तुम्हारा animation खत्म हो जाएगा। अगर तुमने फॉरवर्ड लगाया है तो तुम्हारा एंडिंग पॉइंट यानी टू, जो टू है यहाँ पे आके ये चीज खत्म हो जाएगी और ये चीज यहाँ पे, बस इतनी सी तुम्हारी ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए थी, जो कि तुमने अच्छे से ऑब्जर्व कर भी लिया होगा। और यही है दोस्त, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है, यही है बस। आया कि नहीं आया समझ में। अच्छा एक चीज और होती है बोथ, ठीक है, बोथ क्या फर्क होगा देखते हैं। <coughs> देखो ध्यान से देखो, ऑब्जर्व करो, बोल दूँ सर रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, तो बोथ और फॉरवर्ड में क्या फर्क है? ये तुम्हारा होमवर्क है, ठीक है, ये तुम्हारा होमवर्क है। अगर तुम यहाँ तक आए हो, ठीक है, 43 मिनट तक आए हो, तो ये तुम्हारा मैं होमवर्क दे रहा हूँ, ये तुम्हारा होमवर्क है। तुम्हें होमवर्क में पता लगाना है बोथ और फॉरवर्ड में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तुम्हें यार थोड़ी सी मेहनत तो मैं कराऊंगा, ठीक है, थोड़ी सी मेहनत तो मैं कराऊंगा। अब ये थोड़ी है कि सारी चीज़ मैं ही बताऊंगा, नहीं, तुम्हें अगर थोड़ी सी क्यूरियोसिटी है, ठीक है, तुम्हें चाहिए कि अगर मैं 100 लगा रहा हूँ तुम्हें उस 100 को कैसे इंक्रीज करना है अपनी तरफ से, वो तुम्हारा काम है दोस्त, ठीक है। हाँ, या फिर ऐसा बोल लो, मैं अगर यहाँ से 99 लगा रहा हूँ, तुम्हें 1% होमवर्क दे रहा हूँ, तो तुम्हें उस 99% को 100% में कैसे करना है, वो तुम्हारा होमवर्क है मेरे दोस्त, है ना। हाँ, फिल मोड भी समझ में आ गया, तो सात की सात प्रॉपर्टी मैंने समझ ली है, ठीक है। और animation भी समझ में आ गया है ना, animation भी समझ में आ गया है। तो ये चीज़ तुम करा सकते हो बार बार। ये पीछे से क्यों चल रहा है, ऑल्टरनेट रिवर्स लगा रखा है ना आपने, इसलिए पीछे से चल रहा है। और इतनी देर क्यों ले रहा है ये, आइटरेशन काउंट 3, एक बार इन्फिनिटी लगा के दिखाओ, इनफाइनाइट चलता रहेगा भाई। इसको मैं थोड़ा तेज कर देता हूँ ना, तेज कर देता हूँ थोड़ा, ये तो चलता रहेगा। अब तो ये स्टार्ट बोलेगा अभी तो पार्टी शुरू हुई है, तुम सो जाओ, ये नहीं सोएगा, ये नहीं रुकेगा, तुम उठ जाओगे, ये नहीं उठेगा अपनी जगह से, ऐसे ही होता रहेगा ये, पक्की बात है, यही चलता रहेगा। आया समझ में? आया कि नहीं आया समझ में, ये बता दो। ये इनफाइनाइट की वजह से हुआ है, ठीक है। तुम्हें पता होना चाहिए ये क्या हो रहा है, बार बार क्यों आ रहा है, क्योंकि आइटरेशन काउंट तुमने इनफाइनाइट कर दिया है ना। वरना यहाँ पे अगर तुम 5 लिखते थे तो 5 बार चलता, ध्यान से देखना 5 बार चलेगा, बहुत जल्दी चलेगा। 1 2 3 4 5, आया कि नहीं आया दोस्त समझ में, ये बता दो। आ गया, बोलो आ गया, ठीक है। अब यार आप बोलोगे कि यार ये सारी चीजें मैं ऐसे करूंगा क्या, मुझे तो नहीं, लेकिन मैंने कहा नहीं यार ऐसे कैसे करोगे तुम, तुम्हारे पास होती है शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी, अभी तक हम उसका ही तो उपयोग कर रहे थे, ये आई तुम्हारे पास शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी, जब बॉर्डर लगा रहे थे वहां पे उपयोग करते हैं उसका, है ना। तो क्या करना है, बस कॉपी पेस्ट करना है। क्या करना है दोस्त, कॉपी पेस्ट करना है ना, कॉपी पेस्ट करना है, तो कॉपी पेस्ट करो। टाइमिंग फंक्शन लगा दिया। टाइमिंग फंक्शन के बारे में अगर नहीं समझ में आया दोस्त, ठीक है, तो दो काम कर लेना, मैं बताता भी रहता हूँ हाथों हाथ, क्या तो प्रीवियस लेक्चर देख लेना, उससे बढ़िया कोई बात नहीं होगी, ठीक है, या फिर मेरे दोस्त क्या करना, डॉक्यूमेंटेशन देख लेना, उससे भी बढ़िया कोई बात नहीं होगी।
यार ये पाँच सात लाइन, ठीक है, ये सात लाइन, सात लाइन ही है ना ये, हाँ, एक लाइन ये रही, एक लाइन ये रही, ठीक है, ये सात लाइन हमारी इक्विवेलेंट है इस एक लाइन के। ये होती है तुम्हारी शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी। ये और ये कनेक्ट है, यहाँ पे तुम कुछ भी लिख दो, ठीक है, यहाँ पे एक्स वाई जेड लिख दो, ऐसे कैसे हो जाएगा, तुम्हें यहाँ पे भी एक्स वाई जेड देना पड़ेगा। अब देखो तुम पाँच सेकंड तक तुम्हें वेट तो करना पड़ेगा दोस्त, पाँच सेकंड तक तो वेट करना पड़ेगा। और अगर फिर भी नहीं चले तो समझ लेना एक बार रिफ्रेश करने की जरूरत आ गई है। चल जा भाई, क्या हो गया ऐसे, क्या क्या हो जाता है। एक दो तीन चार पाँच, हमने कुछ तो ये गलत कर रखा है हमने, क्या भाई ये क्या गलत कर, हमने गलत कर रखा था ना। अच्छा अच्छा सही है, सही है भाई, सही है, सही है, ठीक है, हाँ सही है। आगे समझ में, वहाँ पे एस लगा रखा था काउंट के ऊपर, तो वो चीज़ गलती थी, कोई बात नहीं। चलो ये चीज़ दोस्त आई कि नहीं आई समझ में, ये बता दो। बहुत इजी थी, कुछ ऐसा कठिन चीज़ नहीं थी, ठीक है, ऐसा कुछ कि क्या कर दिया है, नहीं बिल्कुल नहीं, ठीक है, बहुत ईजी थी, बहुत ज़्यादा सरल थी, कुछ ऐसा इसमें दिक्कत तुम्हें होनी नहीं चाहिए, बहुत ईजी थी, ठीक है। अब मैं तुम्हें एक चीज़ समझाने जा रहा हूँ, ठीक है, इसको मैं कमेंट करता हूँ, इसको हटा ही देता हूँ। बोलो हाँ ये मैंने क्या कर दिया, ये कमेंट कर देते, तुम कोड लोगे ना, ठीक है, कोड पता कहाँ से मिलता है दोस्त, पता है ना कोड कहाँ से मिलता है, देखो डिस्क्रिप्शन में ना एक लिंक होगा, उस लिंक पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ आ जाओगे, है ना, कहाँ जाओगे, और डिस्क्रिप्शन क्लिक करोगे तो यहाँ आ जाओगे, कहाँ, यहाँ, ठीक है, और यहाँ पे आके कोड ले सकते हो तुम सारा, ठीक है, यहाँ के कोड ले सकते हो सारा का सारा, सही है, आई चीज़ समझ में, बोलो आ गई है, ठीक है, ठीक है, डन, ये चीज़ हो गई है। चलो जी ये चीज़ तुम्हें समझ में आ गई है, ये वाली, ठीक है। अब क्या चीज़ है, अब क्या चीज़ है यार, अब जो चीज़ है वो सिर्फ ये है, बोलो क्या है कि मैं जो, मुझे जो तुम्हें समझाना था वो ये समझाना था। अब मैं कुछ लिखने वाला हूँ, ठीक है, और ये मैंने लिख दी है कुछ चीज़ें। क्या कुछ डिफरेंस होगा बताओ, क्या कुछ डिफरेंस होगा इसमें और इसमें, कुछ डिफरेंस होगा कुछ बताओ दो यार, कुछ डिफरेंस होगा, देख लेते हैं।
सेम ही काम कर रहा है, सेम ही काम कर रहा है, है ना, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सेम ही काम कर रहा है। तो इसमें और उसमें क्या फ़र्क है? देखो यार इसमें और उसमें तो अभी तो कोई फ़र्क नहीं दिख रहा है, बट इसमें और उसमें अब फ़र्क आ जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ मैं कुछ प्रॉपर्टीज लिख दूँ, ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ मैं कुछ प्रॉपर्टीज लिख दूँ, क्या प्रॉपर्टी दूँ, ठीक है, क्या ये क्या हो रहा है, इन्फिनिटी चलाते थे, ठीक है, इनफाइनाइट। दोस्त मत कहना मुझसे क्या कर रहे हो, ठीक है, मैं कह रहा हूँ ट्रांसफॉर्म वाला लेक्चर देख के आ जाओ। ये क्या हो रहा है, है ना, ये क्या हो रहा है, अगर तुम्हारे लिए थोड़ा सा और दिखने में अच्छा बनाओ तो यहाँ पे एक पॉइंट तुमने ऐड कर दिया बीच में, वो ये, ठीक है, एक पॉइंट इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, उस पॉइंट को तुम्हें अलग ही दिखाता हूँ। यहाँ पे स्क्यू हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे टिल्ट हो रही है चीज़ें, वो फिफ्टी परसेंट पे आगे हो रही है, ठीक है, फिफ्टी परसेंट पे आगे हो रही है ये। तुम यहाँ पे सिर्फ एकदम डायरेक्ट कर रहे हो, ठीक है। तुमने एक ट्रेन ली, ठीक है, एक ट्रेन स्टार्ट जर्नी स्टार्ट करी फ्रॉम से टू, एकदम कोई बीच में स्टेशन ही नहीं है, ठीक है, कोई बीच में स्टेशन नहीं है, तुम गए सीधा दिल्ली से बम्बई, ठीक है, कोई बीच में गैप नहीं है, कोई कुछ नहीं है। बट तुम्हें क्या, तुमने ट्रेन बुक करी जिसमें कुछ गैप्स आए, ठीक है, कितने मैक्सिमम कितने गैप आ सकते हैं, कितने भी गैप आ सकते हैं, जीरो पॉइंट करके करके कुछ लिख सकते हो। देखो सौ, ठीक है, जीरो से स्टार्ट किया सौ तक, फिर हमें एक गैप लिया पचास पे, तुम पच्चीस पे भी रुक सकते हो ना, पच्चीस पे भी रुक सकते हो, और, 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 और पच्चीस पे रुक के तुम इसका एक काम कर सकते हो, बीजी, बीजीसी कर सकते हो, कोई अलग सा कलर बताओ, रेड है ना, अलग सा कलर है रेड। अब देखो बीच में कहीं तो रेड आ रहा है ना, बीच में कहीं तो रेड आ रहा है, तो देखो पच्चीस पे तुमने ये करा दिया, या फिर इसमें कोई और सी प्रॉपर्टी दे दो, कोई और सी प्रॉपर्टी दूं, ट्रांसफॉर्म, ये, ये सारी तुम देखो, ठीक है, तो तुम कोई कोई किसी किसी पॉइंट पे कुछ कुछ काम कर रहे हो, किसी किसी पॉइंट पे कुछ कुछ काम कर रहे हो। यार ये चीज़ समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है दोस्त, ये बता दो, बोलो हाँ या ना, ये चीज़ तुम्हें समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, बस ये बता दो।
कि 25 पे तुमने क्या ट्रांसफॉर्म किया, इस क्यू पे ये ट्रांसफॉर्म, ठीक है, ये। तो हमने यहाँ से ये मतलब कोई सा भी पॉइंट दे सकते हो, ठीक है, जितने पॉइंट तुम्हें क्रिएट करने हो उतने पॉइंट क्रिएट कर सकते हो। बस फ्रॉम से टू में डायरेक्ट था काम, लेकिन यहाँ पे तुम कुछ पॉइंट्स में चीज़ें डिवाइड कर सकते हो, कुछ पॉइंट्स में चीज़ें डिवाइड कर सकते हो, ठीक है यार। आई चीज़ समझ में आई कि नहीं आई ये बताओ। अब इसको ना ये गंदा सा इफेक्ट को हटाते हैं, मैं सभी चीज़ हटा रहा हूँ, ठीक है, ये सभी चीज़ें कर रहा हूँ, हटा दिया, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ ये डब्बा यहाँ से यहाँ जाए और यहाँ से यहाँ आए, यहाँ से यहाँ जाए, यहाँ से यहाँ आए, है ना। मैं ये चाह रहा हूँ ये डब्बा यहाँ से यहाँ जाए और यहाँ से यहाँ आए। तो उस डब्बे को कैसे कराएंगे, जीरो परसेंट से लेके हंड्रेड परसेंट तक की हमारी जर्नी होगी, ठीक है, बीच में कोई हम गैप लेंगे नहीं, ठीक है। तो हमने क्या जीरो पे क्या करो, इसका जो लेफ्ट है, देखो ध्यान से देखो, एकदम बेसिक से चलते हैं, ठीक है। जो टॉप है वो तो जीरो रखो, ठीक है, और लेफ्ट भी जीरो रखो, बट जैसी तुम वहां पे जाओ, कहाँ पे जाओ, इधर हो जाओ, तो तुम टॉप जीरो कर दो और राइट को जीरो कर दो। हुई नहीं, क्या क्यों नहीं होगी, क्योंकि लेफ्ट और टॉप ऐसी अप्लाई हो जाती नहीं। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, रिलेटिव या एब्सोल्यूट करना पड़ता है ना, ठीक है। ये चीज आई कि नहीं आई समझ में? आ रही है तो समझ में आ रही है, लेकिन अभी मैं तुम्हें एक चीज समझाता हूँ, देखो एक लॉजिक समझाता हूँ, बहुत अच्छा सा है वो। ये देखो, ये बहुत ऐसा झटके से चल रहा है काम, है ना, ऐसा स्मूथनेस नहीं आ रही। तो यार स्मूथनेस लाने के लिए पता क्या करोगे तुम, ट्रांजिशन लगाओगे। एक चीज और कर सकते हो, इस, इसको समझना, इसको समझना, ठीक है, इसको समझना ये क्या लिखा है मैंने, इसको समझना है मैंने क्या लिखा है, समझ रहे हो। और ये चलता रहेगा, ये चलता रहेगा, है ना, चलता रहेगा। स्पीड थोड़ी कम कर देते, बढ़ा देते हैं, मतलब कम, मतलब टाइम थोड़ा सही है यार। आई चीज समझ में कि नहीं आई है ये बता दो। आ गई? हाँ। और इससे क्या पता क्या फर्क हुआ, इसको लेफ्ट मतलब देखो इनिशियली तो जीरो पे था, मतलब इस कोने पे था, इस कोने मान लो इस कोने पे था, बट तुमने जीरो किया तो वो ऐसे ऐसे होने लगा। बट यार ये तो ऐसे ऐसे हो रहा है, ये तो इधर से इधर जा रहा है, तो इधर से इधर जा रहा है, है ना, रिवर्स कर रखा है, रिवर्स कर रखा है, तो वो इधर से ही चलेगा, ठीक है। हाँ, और यहाँ पे ऑल्टरनेट कर दो। अब ये देखो सारी चीज़ें यार तुम्हारे हाथ में है दोस्त, सारी चीज़ें बस प्रैक्टिस करने की ही नीड है दोस्त, प्रैक्टिस करने की नीड है। मैं यहाँ से तुम्हें चीज़ें बता रहा हूँ, देखो कैसे कैसे हम क्या कर सकते हैं। एट द एंड प्रैक्टिस तो आप ही करोगे ना दोस्त, है ना, तो वही चीज़ है। चलो जी ये चीज़ भी समझ ली है मैंने। और ये देखो स्मूथ बन गया थोड़ा, है ना, और तुम जितना टाइम बढ़ा दोगे उतनी ये चीज़ तुम्हें स्मूथ, ये क्या, ये, ये क्या हुआ, इमोजी आ जाता है कैसे भाई? ओल्ड, अच्छा पत्ते हैं ये तो, ओल्ड दबा के नंबर करो, ये देखो उतना ही प्यारा वो दिखेगा। अभी ओवरफ्लो हो रहा है, उसकी टेंशन मत लो, है ना, उसकी टेंशन मत लो, लेकिन अभी काम बनेगा नहीं ऐसे, है ना, ये ओवरफ्लो हिडन होके जा ही रहा है। अरे चलो इसको छोड़ो, है ना, कर सकते हैं हम ये चीज़ भी सोल्व कर सकते हैं, बट अभी इसको छोड़ो, इतना ध्यान मत दो, इसको छोड़ो, इसको तुम घटा दो, है ना, हंड्रेड परसेंट को थोड़ा घटा दो। अब इसको छोड़ो, चलो बड़ा बता दूँ क्या तुम्हें, मैं बताऊँ या अभी अभी रहने दो, है ना, अभी रहने दो, छोड़ो इसको। मेन चीज़ तुमने समझ लिया ना, लेक्चर ऐसी ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो गया, बट ठीक है, ये चीज़ तुमने समझ ली यार। लेक्चर की एंड करते हैं, इसका क्या काम करते हैं, ये चीज़ तो हो ही रही है, ठीक है। अब हम इसको क्या करते हैं, इसको ना रेनबो बनाते हैं, ठीक है यार। इसको क्या क्रिएट करते हैं, इसको रेनबो, जो इसका बैकग्राउंड कलर है उसको रेनबो बनाते हैं बस, फिर लेक्चर एंड कर देंगे। अब रेनबो कैसे बनाएंगे यार, रेनबो कैसे बनाएंगे, तो रेनबो हमारे पास कुछ ऐसा सा होता है, कुछ ऐसा सा होता है ना, विव क्या होता है, विव ग्योर, विव ग्योर, विव ग्योर, ये होता है ना विव ग्योर। हाँ तो अब देखो कितने पॉइंट है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पॉइंट है। तो सात पॉइंट लेने पड़ेंगे तुम्हें और उनके अलग उनके अंदर बैकग्राउंड कलर देने। पहला तो पॉइंट ये मिल गया, दूसरा पॉइंट ले लो, सात है ना, तो कुछ भी कर लो, है ना, पंद्रह पे कर लो या फिर पंद्रह पे करोगे, पंद्रह पे कर लो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तुमने पंद्रह परसेंट पे क्या किया, एक कलर चेंज कर दिया, बीजी है ना, बी जी सी, अरे भाई आजा बी जी सी, हाँ बी जी सी कलर दिया और ये देखा तुमने विब ग्योर, ठीक है, बी इंडिगो, अब मैं इंडिगो क्यों दिया है, तो यार यहाँ ना हम कलर एक देंगे, ठीक है, यहाँ कलर एक देंगे जिसका नाम है बी जी सी वॉयलेट, वॉयलेट भाई वॉयलेट, ठीक है। इसको कॉपी करते हैं और एक पॉइंट बनाते हैं तीस पे, ठीक है, तीस परसेंट, और इसमें पेस्ट करते हैं विव ब्लू, ठीक है, ब्लू आ जाएगा, ब्लू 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 आईज, ठीक है। चलो जी एक बनाते हैं पैंतालीस, कितने पॉइंट हो गए, चार, ठीक है, ये हो गया फोर्टी फाइव पे विव योर ग्रीन, ठीक है, ये ग्रीन आ गया। देन क्रिएट करते हैं पचास पे बी जी सी और इस पे देते हैं विव ग्योर, कहाँ गया कलर कौन सा था, येलो ऑरेंज रेड, येलो, ठीक है, 65, ठीक है। कितने पॉइंट हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः और सातवां ये है, ठीक है। तो एक काम कर लेते हैं, इसको 60 कर लेते हैं, है ना, और इसको 80 कर लेते हैं थोड़ा, या 80 क्या 70 कर लेते हैं ना, हाँ थोड़ा सा सही लग रहा है। और इस पे दे देते हैं बैकग्राउंड बी जी सी, कौन सा था, ऑरेंज है ना, हाँ ऑरेंज। अब देखना दोस्त, जादू देखना है ना, देखो फ्रॉम और टू में देखो कितना सारा डिफरेंस होएगा, है ना, बी जी सी और यहाँ पे रेड, देखें rainbow guys, rainbow rainbow rainbow, ठीक है, दिख रहा है एकदम डिस्को एकदम मस्त कलर के, है ना। कोई दिक्कत वाली बात बताओ, कोई दिक्कत वाली बात होनी भी नहीं चाहिए दोस्त, होनी भी नहीं चाहिए। सिंपल सी चीज़ हो रही है ना, देखो सिंपल सी चीज़ हो रही है, ऐसा कुछ इसमें ऐसा कुछ वो नहीं हो रहा कि तुम ऐसा बोलो कि यार ये क्या कर दिया, ये क्या हो रहा है। बहुत सिंपल सा, ऐसा तुम कुछ इफेक्ट बना सकते हो कि यहाँ पे तुम ऐसा ना लिख दो वेलकम टू दिस साइड और फिर स्क्रॉल करके वो चीज़ करा लो। है, है क्रेजी आइडिया है, ठीक है, हाँ। तो बहुत क्रेजी क्रेजी चीज़ें बनती हैं यार, क्रेजी क्रेजी चीज़ें बनती है। देखो कितना मस्त सा लग रहा है, बट छोड़ो इसे यार। ये चीज़ तुम्हें समझ में आई कि नहीं आई दोस्त, ये बता दो मुझे। ये एक घंटा तुम्हारा वर्थ होगा अगर तुम यहाँ तक आए हो दोस्त, ठीक है, यहाँ तक आए हो, ठीक है, तो मज़ा आ गया होगा तुम्हें, तुम्हें चीज़ें समझ में आ गई होंगी, सही है। एक बार मैं रिवीजन करा देता हूँ चीज़ों का और lecture करते हैं एंड, lecture करते हैं एंड, ठीक है। तो हमें क्या करना है यार, हमने पहले होवर करा, ठीक है, कहानी कहानी सुनाता हूँ। होवर करा है तो यार मैंने एक दिन क्या करा, होवर करा, होवर करके यार वो एलिमेंट ना झटके से जा रहा था, जर्क ले रहा था। मैंने कहा यार ये मज़ा नहीं आ रहा, फिर मज़ा नहीं आया उसमें, ठीक है। फिर मैंने कहा मुझे अगर ऐसा कुछ हो जाता कि इसमें स्मूथनेस आ जाती तो मज़ा आ जाता। तो वो स्मूथनेस मैंने फिर सर्च करा, थोड़ा सर्च करा, सर्च करके मेरे पास एक प्रॉपर्टी मिली ट्रांजिशन। तो मैंने उसमें ना ट्रांजिशन लगाया और जिसे मुझे जितना उसको स्मूथ बनाना है, ठीक है, उस ट्रांजिशन को जितना स्मूथ बनाना है, उस पूरे इफेक्ट को होवर इंक्लूडिंग होवर जितना स्मूथ बनाना है, मैंने ट्रांजिशन की ड्यूरेशन बढ़ाऊंगा। और ये ट्रांजिशन वाली प्रॉपर्टी पता कहाँ से मिली, ये मिली मुझे 14 lecture से, ठीक है। तो मैं उसकी ड्यूरेशन बढ़ा दूंगा, ठीक है। लेकिन यार अब मेरे पास एक और डिमांड आ गई, ठीक है, कि ये जो तुम कर रहे हो कर तो अच्छा रहे हो, लेकिन यार मज़ा आ जाएगा अगर इसको तुम कंटिन्यू कर दो, एक लूप में लगा दो और ये चीज़ होती रहे होती रहे होती रहे होती रहे, सब रुक जाए दुनिया की, <laughs> ठीक है, तुम्हारे लैपटॉप को छोड़ के सारी चीज़ें रुक जाएं, ये चीज़ ना रुके, ठीक है। फिर मैंने थोड़ा और फाइंड आउट किया, फाइंड आउट किया और मैं पहुंच गया 15 lecture पे।
फिफ्टीन लेक्चर पे मैंने स्टार्ट किया स्टार्ट किया पढ़ना, मैंने animation सीख लिया। और मैंने फिफ्टीन लेक्चर में क्या सीखा, मैंने ना देखो क्या सीखा, animation सीखा। अब animation में ना तुम्हारे सात चीज़ें होती हैं, name, duration, timing function, delay, iteration count, direction, fill mode. Name में क्या होता है, मैं ना animation का नेम दूंगा, ठीक है, और animation का नेम देके ना वो कहाँ यूज करूंगा, एक एट द रेट की फ्रेम करके होता है, ठीक है। देखो की फ्रेम जो होते हैं ना दोस्त, ये की फ्रेम यही है, एक की फ्रेम ये रहा, एक की फ्रेम ये रहा, एक की फ्रेम ये रहा। तो इन इन की फ्रेम पे क्या क्या होना चाहिए वो मैंने यहाँ डिफाइन किया हुआ है, ठीक है यार। ये भी चीज़ सीख ली मैंने, ठीक है, और नेम पता चल गया कहाँ, और ये नेम ये नेम सेम होना चाहिए, ठीक है। हाँ, ड्यूरेशन वही चीज़, ड्यूरेशन कितनी देर में तुम्हारा होना चाहिए, जितना कम टाइम में कराओगे उतना स्मूथ सा लगेगा। हाँ हाँ ठीक है, और नहीं जितना ज़्यादा टाइम में कराओगे उतना स्मूथ सा लगेगा। फिर टाइमिंग फंक्शन क्या होता है, ये टाइमिंग फंक्शन ना हमारा एक स्पीड का तुम ग्राफ ट्रीट कर सकते हो उसे, कि ग्राफ तुम्हारा कैसे जाता है, स्पीड तेज़ हुई तेज़ हुई, हल्की हुई हल्की हुई हल्की हुई, तो ये तुम्हारा क्या होता है, वो होता है कि तुम्हारे टाइमिंग कैसा पूरा एक आइट्रेशन, आइट्रेशन बोले तो अभी बताता हूँ, बट टाइमिंग फंक्शन ये हो गया मेरा स्पीड कैसे जा रही है एक आइट्रेशन में। डिले क्या होता है, मेरा animation स्टार्ट होने से पहले कितना डिले ले रहा हूँ मैं, animation दोस्त स्टार्ट होने से पहले कितना डिले ले रहा हूँ। आइट्रेशन काउंट क्या होता है यार, आइट्रेशन काउंट क्या होता है, क्या होता है, अच्छा जितनी बार तुम्हारा animation तुम्हें रिपीटेड चाहिए, आ गया। डायरेक्शन क्या होती है, तुम्हें एक्चुअली डायरेक्शन क्या चाहिए, ऑल्टरनेट चाहिए, और ये बहुत अहम, बहुत एकदम मस्त सा फीचर है डायरेक्शन। अगर तुम ऑल्टरनेट करते हो ना, अगर तुमने कोई डायरेक्शन नहीं दी, तो मैंने क्या सीखा फिफ्टीन लेक्चर से, अगर मैंने कोई डायरेक्शन नहीं दी तो क्या होगा, वो ऐसे जाएगा वापिस आ जाएगा, ऐसे जाएगा वापिस आ जाएगा, ऐसे, और ये चीज़ नहीं दिखेगी आती हुई, सीधा ऐसे ऐसे। लेकिन डायरेक्शन तुमने ऑल्टरनेट कर दी, ऑल्टरनेट मतलब ऐसे जाएगा ऐसे जाएगा, ये चीज़ होती रहेगी, है ना, ये चीज़ होती रहेगी। और तुमने ऑल्टरनेट रिवर्स कर दिया, बेसिकली ऑल्टरनेट रिवर्स से क्या होता है, ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये एंडिंग पॉइंट है, ठीक है, ये स्टा-, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ये एंडिंग पॉइंट है, तो एंडिंग पॉइंट से स्टार्ट होकर ऑल्टरनेट वाइज चलेगा, बस इनिशियली का डिफरेंस होता है, बाकी चीज़ें सेम हो जाती है। डायरेक्शन फील होता है, बैकवर्ड होता है, फॉरवर्ड होता है। बैकवर्ड सिर्फ इतना सा होता है जहां से स्टार्ट हुआ है, फॉरवर्ड अगर तुमने करा तो animation कहाँ एंड होना चाहिए, जहां पे तुम्हारा एंड हो रहा हो, खत्म। ताली बजा दो अपने लिए, ये सारी चीजें समझ में आ गई हो तो। इतना सा था यार animation, बहुत क्रिएट कर सकते हो तुम animation, क्रेजी क्रेजी। आगे हम प्रोजेक्ट में करेंगे यार, आगे हम प्रोजेक्ट में करेंगे, ठीक है, मैं दिखाता हूँ अभी, बट यही था animation का सीन, यही था यार, ठीक है। काफी सारे animation क्रिएट अच्छे अच्छे कर सकते हो तो, बट अभी तो animation का सीन मेरे दोस्त इतना ही था, ठीक है। ये लेक्चर फिफ्टीन है हमारा। अब मैं तुम्हें एक बार दिखा दूँ, ग्लिम्स दे दूँ कि नेक्स्ट प्रोजेक्ट हम क्या करने वाले हैं।
ये चीज़ क्रिएट करने वाले हैं। रुको, आ रही आ रही आ रही है ना, ये चीज़ हम क्रिएट करने वाले हैं यार, ये चीज़ हम पूरी की पूरी क्रिएट करेंगे, ठीक है यार। ये चीज़ क्रिएट करेंगे क्या हम, ये animation से आई थी, हाँ दोस्त यही तो करेंगे, ये पूरा का पूरा। इसमें टाइम लगेगा, इसमें शायद से दो या तीन लेक्चर बन जाएं, लेकिन मेरा मतलब यही रहेगा कि समझा दूं, अच्छे से समझा दूं कि मेरे दोस्त अगर कोई बैठे कल को कर रहे हैं तो कर ले, है ना, कोई दिक्कत वाली ऐसी बात ना रहे। आई कि नहीं आई दो चीज़ समझ में, ये बता दो बस, ठीक है। मैं खुश हो जाऊंगा ये चीज़ आ गई होगी आपको समझ में तो। अगर नहीं आई है दोस्त, अगर नहीं आई है तो कमेंट में बताओ, ठीक है, कमेंट में बताओ, मैं दोबारा कमेंट में बता दूंगा कि क्या चीज़ तुम्हें नहीं आई है, ठीक है, या पर्टिकुलर एक डॉक्यूमेंटेशन का लिंक, क्योंकि यार तुम्हें थोड़ी सी ना खुद से भी करनी पड़ेगी मेहनत। तुम कितने भी, चाहे तुम मेरा लेक्चर देख रहे हो, किसी का भी देख रहे हो, अगर तुम रिवीजन नहीं करोगे, डॉक्यूमेंटेशन नहीं पढ़ोगे, तुम इसी चीज़ को एक्सपेरिमेंट करके नहीं देखोगे तो नहीं आएगी चीज़ समझ में। और यार मैं एक चीज़ सोच रहा था कि संडे को अगर अगर पता है यहाँ तक कोई एक बच्चा भी आया और जो सीरियस हो, ठीक है, सीरियस हो एकदम मस्त करके सीरियस हो, और एक बच्चा ही हो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कितने भी हो, एक हो तभी तो काम बनेगा। तो एक बच्चा भी हो, ठीक है, कोई भी एक दोस्त हो मेरा, अगर वो चाहता है, ठीक है, उसको ऐसा मस्त सा वो कंटिन्यू कर रहा है, ठीक है, लेक्चर, और उसको मज़ा आ रहा है, सही लग रहा है, तो यार हम क्या कर सकते हैं यार, एक डिस्कॉर्ड सर्वर बना सकते हैं, और डिस्कॉर्ड सर्वर पे इवनिंग टाइम में संडे के दिन कुछ क्लासेस कर सकते हैं, क्लासेस टाइप का कुछ कर सकते हैं जहाँ पे हम बात कर सकते हैं, ठीक है, डाउट क्लियर कर सकता हूँ मैं, या फिर कुछ लाइव प्रोजेक्ट बना सकते हैं वहाँ, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, कुछ भी कर सकते हैं वहाँ, और बहुत सही रहेगा वो एनवायरनमेंट, एक कम्युनिटी बिल्ड हो जाएगी। लेकिन अगर कोई हो, पहली बात तो यहाँ तक कोई आया नहीं होगा, ठीक है, मैं क्या एनालिटिक चेक करता रहता हूँ, तो स्टार्टिंग के तो दिखते हैं, स्टार्टिंग के एक दो मिनट तो चलता है, बाकी नहीं देखते हैं, ठीक है, बाकी लेक्चर नहीं देखते हैं, बाकी ऐसे ही चले जाते हैं, क्योंकि यही चीज़ कहाँ होती है पता है कि कोर्स होते हैं, ठीक है, कोर्स वोर्स होते हैं, तो उनमें यही तो होता है यार, एक एक्स्ट्रा फीचर आ जाता है कि डिस्कॉर्ड पे तुम्हारी बातचीत होगी वीकली, ठीक है, ये सारी चीज़ें होंगी। मैं भाई फ्री में देना चाह रहा हूँ, लेकिन एक्सेप्ट कोई नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि यार फ्री का यूट्यूब पे तो यार जब आओ तब जाओ, क्या फ़र्क पड़ रहा है, तो वही चीज़। लेकिन यार मैं दिल से चाहता हूँ, मैं तो मैं मेरे तरफ से यार हंड्रेड परसेंट एफर्ट है। अभी तो भाई ये स्टार्ट हुआ है, लिटरली मजाक चल रहा है अभी तक, ये अभी तक मेरे दोस्त मजाक चल रहा है। जब ये ख़त्म होगा ना, ठीक है, कोर्स, तब देखना तुम क्या बूम करेगा, जब ये ख़त्म होगा। अभी तक मजाक, अभी तो कोई दिक्कत, चलने दो, चलने दो भाई, चलने दो, ठीक है, इतना ही बोलूँगा, ज़्यादा नहीं बोलूँगा। बट यार तुम मुझे बताओ, अगर यहाँ तक कोई पहुँचा और चाहता है कि वो सच में चाहता है कि अपनी उसकी वेब डेव की जर्नी एकदम मस्त से हो जाए, क्योंकि यार फुल स्टैक करने वाले मस्त करने वाले क्या कर रहे हैं, ठीक है, बस ये खत्म होगा, इसके बाद बस ग्रिड बची है हमारी, ग्रिड से एक प्रोजेक्ट देखेंगे, देन ग्रिड के बाद खत्म, टेलविंड स्टार्ट, टेलविंड के बाद जेएस, और जेएस से मजे आने स्टार्ट, जेएस से मजे आने स्टार्ट। दोस्त सच्ची यकीन मानो मजे आएंगे, ठीक है। जब प्रोजेक्ट देखेंगे, ये क्लिक किया, ये हो गया, प्रोजेक्ट भी बहुत मस्त मस्त आएंगे जेएस में, दिमाग लगेगा जेएस में तो दिमाग लगेगा, ठीक है। हाँ चलो ये चीज़ आ गई समझ में, बस इतना ही तुम्हारा टाइम लूंगा, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें बाद में रिवील करेंगे, अभी बस इतना ही बहुत है ना दोस्त, इतना ही बहुत है। कोड वोड का तुम्हें पता चल गया कहाँ से मिलेगा कहाँ से नहीं मिलेगा, सही है। चलो यार, तो यार इस लेक्चर में मेरे दोस्त इतना ही। क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा एक फीडबैक जरूर कमेंट में देना। अगर यहाँ तक आए हो तो बोलना कि यार मैं यहाँ तक आया हूँ, मैं सीरियस होकर पढ़ रहा हूँ, ठीक है। आए हो तो, अगर नहीं आए हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फिर तो कोई नहीं सुन रहा है इसको, नहीं आए हो तो, है ना। चलो तो यार इस लेक्चर में इतना ही, मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय। अच्छे से पढ़ते रहो, ठीक है, अच्छे से पढ़ते रहो। अगर यहाँ पे टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो तो लंबा करो और उसका रिजल्ट तुम खुद देखोगे, सच्ची सच्ची बोल रहा हूँ, ठीक है, उसका रिजल्ट खुद आ जाएगा, ठीक है। चलो यार तब तक के लिए बाय, मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट लेक्चर में।